दोस्तो सरकारी लाब चैनल पे एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं इस वीडियो में हम बताएंगे PM किसान सम्मानेदी योजना का जो 2000 रुपये का लाब मिलता है किसानों के लिए यदि अभी तक आपने अपना रेजिस्टेशन नहीं करवाया है अल्लाइन नहीं करवाया तो इस वीडियो के मादेम से आप असानी से अल्लाइन कर पाएंगे अपना खुद से या करवा पाएंगे इसके लिए आपको कुछ नहीं आपको एक खतावनी की जरुरत पड़ेगे जिसमें आपका नाम होना चाहिए और उसके साथ साथ एक पासबुक और अधार कार्ड होना आपके पास जरूरी है और एक आपका फोटो इमेज नहीं लगेगा इसमें तो किस प्रकार से आपको करना है मैं चलिए step by step बताता हूँ आपको बता दो कि PM किसान जो main site थी वो site जो work नहीं कर रही है तो एक नई site जारी हुई है PM किसान से वहां से आप सारी बिवस्थाए कर सकते हैं चलि मैं आपको नई site के बारे में भी बता देता है तो दोस्तों यही आप खेती वाले पैसा का PM किसान सम्वानी दिया इसका दो हजार उपे का जो लाफ मिलता है आपको तीन महीने में ती इसका लाफ लेना चाहते हैं तो आपको नया रजिस्टेशन करना पड़ेगा यदि अभी तक आपने रजिस्टेशन नहीं करवाया है तो आपको एक खतवनी अधार काड और पास्वू की जरूत तो दोस्तो आलाइन रजिस्टेशन करने के लिए मैं आपको बता दो कि आप नीचे स्क्रोल करते थे स्क्रोल करने के बाद जो डस्ट बोर्ड नीचे आता था देख सकते हैं यहां पर यहीं से आप जो है अपना निव रजिस्टेशन निव फार्मा रजिस्टेशन करते थ लेकिन मैं आपको बता दूँ कि देख सकते है coming soon pages under maintenance बता रहा है तो यह साइड जो है work नहीं कर रहा है एक नई site आज जारी हुई है जो मैंने आभी आपको बता रहा हूं और क्या क्या लगेगा यह भी आपको जनकारी मिल जाएगी इसके लिए आपको cut करना है फिर से Google में आ work नहीं कर रहा है अब यह site आपकी work कर रही है एक नई site है जो मैंने आपको बता रहा हूं तो इस वीडियो को ऐसे देखने के लिए subscribe जरूर करिएगा क्योंकि आपको नई जनकारी मिलती रहती है देख सकते कुसान सुबिदा में PM किसान फर्स्ट वाला आपसंस मिल जाता है जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पे आप अपना status चेक कर सकते हैं self registration का जो है आप जान सकते हैं status उसके बाद यहाँ से new farmer registration भी आप कर सकते हैं जो मैंने आपको live proof दिखाया यहाँ पे आप देख सकते हैं main site उसी तरह work कर रहा है जो वहाँ पे work नहीं कर रहा है आपका gate OTP करने के बाद आपका दो बार OTP जाएगा open होने के बाद आपका एक खतवनी लगेगा जो आपके नाम पे जमीन है उसके बाद एक passbook लगेगा और अधार काड लगेगा scan करकर उसके बाद आपका new registration आसानी से 100% हो जाएगा इस प्रकार से अपना registration करा सकते हैं तो वीडियो पाने के लिए प्लीज सस्क्राइब करिए और लाइक भी करिएगा